Hello everyone and welcome to all in daily current affair MCQs. आज तारीख है 14 अगस्त 2020। तो आइए देख लेते हैं कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। क्वेश्चंस की ओर बढ़ने से पहले ये हमारे कुछ पेड सब्सक्रिप्शन हैं जिन्हें आप ले सकते हैं। ईयरली प्लान जो है फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ का, मंथली नाइन्टी नाइन रुपीज़ का, और जो एन सी ई आर टी का है वो टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ का है। अगर आप ईयरली प्लान अभी लेते हैं तो आप थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ में अवेल कर पाएंगे टिल फिफ्टींथ अगस्त। आपको करना क्या है, थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ आपको गूगल पे या फ़ोन पे करना है रिस्पेक्टिव नंबर पे। उसके बाद हमारे साथ एक स्क्रीनशॉट शेयर करना है व्हाट्सएप पे। जैसे आप स्क्रीनशॉट को शेयर करते हैं आप ये सारी फैसिलिटीज़ को अवेल कर पाएंगे और साथ में जो भी हम लोग करंट अफेयर डिस्कस करने जा रहे हैं उसके पीडीएफ नोट्स को भी अवेल कर पाएंगे। तो चलिए बढ़ते हैं अपने पहले क्वेश्चन की ओर। जो पहला क्वेश्चन है वो रिगार्डिंग है स्पुतनिक फिफ्थ। आइए स्टेटमेंट्स को ध्यान से पढ़ लेते हैं। पहला स्टेटमेंट कहता है कि एक रशियन कोविड नाइन्टीन वैक्सीन है। दूसरा स्टेटमेंट ये कहता है इसका जो नाम पड़ा है वो first artificial earth satellite Sputnik one के नाम पे पड़ा है। तीसरा स्टेटमेंट ये कहता है ये जो वैक्सीन है वो सार्स कोव टू के डीएनए पे बेस्ड है, जो एक टाइप का अडीनो वायरस है। तो बताइए कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ तीनों के तीनों स्टेटमेंट करेक्ट है, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाता है। आइए जान लेते हैं इसके बारे में। देखिए स्पुतनिक फाइव जो था ना वो हाल में ही न्यूज़ में था, क्योंकि रशिया जो है वो पहला कंट्री बन गया है जिसने इसको ऑफिशियली रजिस्टर कराया as a Covid nineteen vaccine और डिक्लेयर कर दिया है कि ये बिल्कुल तैयार है उपयोग के लिए। और जो दूसरा इन्फॉर्मेशन है ना कि स्पुतनिक फाइव का जो नाम पड़ा है वो first artificial earth satellite Sputnik ना-, वन के नाम पे ही पड़ा हुआ है, जो कि लॉन्च किया गया था सोवियत यूनियन के द्वारा। ये पहली कोविड नाइन्टीन वैक्सीन है जिसको अप्रूवल मिला है। इसको जो डेवलप किया है ना वो मॉस्को के गैमलिया इंस्टीट्यूट ने किया है डिफेंस मिनिस्ट्री के साथ मिलके। और जो लास्ट इन्फॉर्मेशन है वो जो है कि जो ये वैक्सीन है ना वो सार्स कोव टू के डीएनए पे ही बेस्ड है, जो कि एक टाइप का अडीनो वायरस है। इसीलिए तीनों का तीनों स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट था। तो चलिए बढ़ते हैं अपने दूसरे क्वेश्चन की ओर। जो सेकंड क्वेश्चन है वो रिगार्डिंग है अडीनो वायरस वेक्टर वैक्सीन। आइए स्टेटमेंट्स को ध्यान से पढ़ लेते हैं। पहला स्टेटमेंट कहता है कि एडिनो वायरस जो होते हैं वो डीएनए वायरस होते हैं जिनका साइज सत्तर से नब्बे नैनोमीटर होता है। दूसरा स्टेटमेंट ये कहता है एडिनो वायरस को प्रीफर किया जाता है वैक्सीन के लिए क्योंकि इनका जो डीएनए होता है वो डबल स्टैंडर्ड होता है और जेनेटिकली अनस्टेबल होता है। तीसरा स्टेटमेंट ये कहता है कि जो रेबीज़ वैक्सीन है वो एक टाइप की एडिनो वायरस वैक्सीन है। तो बताइए कौन-कौन से स्टेटमेंट करेक्ट हैं। मैं आपको बता देना चाहता हूँ पहला स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है, दूसरा इनकरेक्ट है, तीसरा बिल्कुल करेक्ट है। तो इस हिसाब से ऑप्शन सी करेक्ट हो जाता है। तो आइए जान लेते हैं क्यों। तो यहाँ पे देखिए एडिनो वायरस जो होता है ना वो एक डीएनए वायरस होता है जिसका साइज होता है सेवेंटी टू नाइन्टी नैनोमीटर। दूसरी बात यह है कि देखिए डबल स्टैंडर्ड होता है लेकिन जेनेटिकली स्टेबल होता है, ना कि अनस्टेबल, इसीलिए इनको प्रीफर किया जाता है वैक्सीन के लिए। तो इसीलिए दूसरा स्टेटमेंट इनकरेक्ट था और तीसरा स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट था क्योंकि रेबीज़ वैक्सीन भी एक एडिनो वायरस वैक्सीन है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
जो हमारा थर्ड क्वेश्चन है वो रिंग ऑफ फायर के रिगार्डिंग है। आइए स्टेटमेंट्स को ध्यान से पढ़ लेते हैं। पहला जो स्टेटमेंट कहता है कि जो ये रिंग ऑफ फायर है ये जाना इसीलिए जाता है एक्टिव वोल्केनोज की वजह से और फ्रीक्वेंट अर्थक्वेक की वजह से पैसिफिक ओशन में। दूसरा स्टेटमेंट ये बोलता है यहाँ पे बहुत सारे वोल्केनोज हैं इस रीजन में। क्यों? क्योंकि यहाँ पे मूवमेंट ऑफ टेक्टोनिक प्लेट्स बहुत ज़्यादा होती है। तो बताइए कौन कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ दोनों के दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं, इसलिए ऑप्शन डी करेक्ट हो जाता है। आइए जान लेते हैं रिंग ऑफ फायर के बारे में। देखिए जो रिंग ऑफ फायर है ना उसको सरकम पैसिफिक बेल्ट के नाम से भी जाना जाता है। इस रीजन को जाना इसीलिए जाता है क्योंकि यहाँ पे एक्टिव वोल्केनोज बहुत ज़्यादा और फ्रीक्वेंट अर्थक्वेक देखने को मिलते हैं। देखिए अबंडेंस ऑफ वोल्केनोज है, मतलब बहुत ज़्यादा वोल्केनोज हैं और अर्थक्वेक भी बहुत ज़्यादा है रिंग ऑफ फायर के रीजन में। उसका एक मेन कारण यही है कि जो टेक्टोनिक प्लेट्स की जो मूवमेंट होती है ना इस एरिया में बहुत ज़्यादा होती है। कुछ टेक्टोनिक प्लेट्स के नाम दिए गए हैं यहाँ पे जिन्हें आप देख सकते हैं एक बार, और जो फर्दर इन्फॉर्मेशन है आइए उसको भी देख लेते हैं। देखिए इस इन्फॉर्मेशन को जानने से पहले हमें ये जानना जरूरी है कि कन्वर्जेंट बाउंड्रीज क्या होती है और सबडक्शन जोन क्या होता है। तो मैं आपको एक समझा देना चाहता हूँ कन्वर्जेंट बाउंड्रीज के बारे में। जैसे मान लीजिए एक बाउंड्री है ऐसे और ये दूसरी बाउंड्री कन्वर्ज करती है इसके साथ, यानी ओवरलैपिंग हो रही है। पहली बाउंड्री जो है वो ओवरलैप कर रही है दूसरी बाउंड्री को, देखिए यहाँ पे ऐसे। तो ये जो रीज़न होता है ना इसको कहते हैं सबडक्शन जोन। ये मान लीजिए ओशियानिक प्लेट्स के बीच में अगर हो रहा है, अगर मान लीजिए पैसिफिक ओशन के अंदर दो प्लेट्स आपस में कन्वर्ज कर रही हैं, प्लेट वन ये है, प्लेट टू ये है। अब यहाँ पे ये कन्वर्ज होकर नीचे जा रही है, ये ओवरलैप कर रही है, प्लेट वन ओवरलैप कर रही है, प्लेट टू कन्वर्ज हो रही है। तो ये वाला जो रीजन होता है ना इसको ट्रेंच कहते हैं। आपने सुना होगा मरियाना ट्रेंच के बारे में कि उसकी गहराई इतनी ज़्यादा क्यों है, क्यों है? वहाँ पे प्लेट कन्वर्ज कर गई है तो वो पर्टिकुलर प्लेस जो हो गया बहुत ज़्यादा डीप हो गया है। अगर प्लेट ऐसे ऐसे रहती तो वो डीप नहीं होता, लेकिन प्लेट जो है वो कन्वर्ज कर गई तो वो डीप बन गया है। तो ये वाला जो एरिया होता है उसको ट्रेंच कहते हैं, ठीक है। ये जो एरिया होता है उसको सबडक्शन जोन कहते हैं। तो आप जान के कन्वर्जेंट बाउंड्रीज और सबडक्शन जोन के बारे में। तो जो फर्दर इन्फॉर्मेशन यही है कि जब पहली प्लेट ओवरलैप कर देती है दूसरे प्लेट को तो वो सबडक्टेड हो जाता है। जब जो दूसरी प्लेट होती है जो नीचे चली जाती है वो मेल्ट हो जाती है और मेल्ट होने के बाद मैग्मा का फॉर्मेशन होता है। जब बहुत ज़्यादा मैग्मा का फॉर्मेशन हो जाता है तो वो मैग्मा ऊपर की ओर बढ़ने लगता है, तो वोल्केनिक एक्टिविटी होती है। इसीलिए स्टेटमेंट टू भी करेक्ट था। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
क्वेश्चन फोर्थ जो है वो माउंट सीनाबर्ग के बारे में बताइए, माउंट सीनाबर्ग कहाँ पे लोकेटेड है? जावा, सुमात्रा, बोर्नियो, फिलीपींस। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ ये सुमात्रा में लोकेटेड है, तो ऑप्शन सी कलेक्ट हो जाता है। तो आइए जान लेते हैं इसके बारे में। देखिए जो माउंट सीनाबर्ग था ना वो हाल में ही न्यूज़ में था क्योंकि ये रिसेंटली इरप्ट हुआ है और ये पाया कहाँ पे जाता है? इंडोनेशिया के सुमात्रा आइलैंड में। इसका जो मेन लोकेशन है वो कैरो रीजेंसी में, नॉर्दर्न सुमात्रा में। तो देखिए ये है माउंट सीनाबर्ग और ये कहाँ पे लोकेटेड है? नॉर्थ सुमात्रा रीजन में। देखिए इस, ये हमेशा न्यूज़ में रहता है, ये रीजन हमें पढ़ना बहुत ज़रूरी है, साउथ ईस्ट एशिया का रीजन। इस पर एक बार यूपीएससी ने क्वेश्चन भी पूछा था कि अंडमान एंड निकोबार से सबसे नियरेस्ट कौन सा आइलैंड पड़ता है, तो सुमात्रा आइलैंड पड़ता है। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। जो फिफ्थ क्वेश्चन है वो प्रोजेक्ट एलिफेंट के रिगार्डिंग है। आइए स्टेटमेंट्स को ध्यान से पढ़ लेते हैं। पहला स्टेटमेंट कहता है ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है जो कि लॉन्च की गई थी फरवरी 1992 में। दूसरा स्टेटमेंट कहता है ये जो प्रोजेक्ट है वो ministry of environment forest and climate change के अंतर्गत आता है। तो बताइए कौन कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ पहला स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, दूसरा बिल्कुल करेक्ट है, तो इस हिसाब से ऑप्शन बी करेक्ट हो जाता है। आइए जान लेते हैं क्यों। देखिए जो प्रोजेक्ट एलिफेंट था ना वो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम थी, ना, ना कि सेंट्रल सेक्टर स्कीम, इसीलिए पहला स्टेटमेंट इनकरेक्ट था। दूसरा स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट था क्योंकि ये जो है ministry of environment forest and climate change के अंतर्गत आती है, तो बिल्कुल सही था दूसरा स्टेटमेंट। और जो महाउत्स होते हैं ना, महा, जिसको महावत कहते हैं हिंदी में, जो हाथी वाथी पालते हैं, महावत और उसकी जो फैमिली होती है बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है वेलफेयर ऑफ एलिफेंट्स के। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। जो सिक्स्थ क्वेश्चन है वो रिगार्डिंग हॉर्नबिल्स है। आइए स्टेटमेंट्स को ध्यान से पढ़ लेते हैं। पहला स्टेटमेंट कहता है कि हॉर्नबिल्स जो है वो एक पक्षियों का परिवार है, फैमिली ऑफ बर्ड्स, जिन्हें पाया जाता है tropical and sub tropical Africa and Asia में। दूसरा स्टेटमेंट कहता है कि जो ग्रेट हॉर्नबिल है वो स्टेट बर्ड है अरुणाचल प्रदेश की और केरला की। तीसरा स्टेटमेंट कहता है कि आईयूसीएन की रेड लिस्ट में इसको एंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा गया है। तो बताइए कौन कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ पहला स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है, दूसरा भी बिल्कुल करेक्ट है, तीसरा इनकरेक्ट है क्योंकि वो एंडेंजर्ड कैटेगरी में नहीं है, वनरेबल कैटेगरी में है। इस हिसाब से ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। आइए जान लेते हैं इसके बारे में। तो आइए सबसे पहले देख लेते हैं हॉर्नबिल को। ये इसका पिक्चर है, ऐसी कुछ बर्ड दिखती है ये हॉर्नबिल। अभी एक हाल में एक सैटेलाइट स्टडी की गई थी इसमें, जिसमें ये पता चला है कि हॉर्नबिल का जो हैबिटेट है वो अरुणाचल प्रदेश और असम का रीजन है।
दूसरी इन्फॉर्मेशन ये कि हॉर्नबिल जो है वो एक फैमिली ऑफ बर्ड्स है जो कि ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल अफ्रीका और एशिया में पाई जाती है। इंडिया में इसकी 9 स्पीशीज़ पाई जाती है और नॉर्थ ईस्टर्न जो रीजन है ना वो हाईएस्ट डाइवर्सिटी रीजन है हॉर्नबिल स्पीशीज़ का। देखिए ग्रेट हॉर्नबिल जो है ना वो Arunachal Pradesh as well as Kerala की स्टेट बर्ड है। उसके बाद जो है इसको वनरेबल कैटेगरी में रखा गया, ना कि एंडेंजर्ड की कैटेगरी में, इसीलिए वाला स्टेटमेंट इनकरेक्ट था। और जो इसकी प्रोटेक्शन की बात करें, इसको हाईएस्ट लेवल की प्रोटेक्शन मिली है शेड्यूल 1 में वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में। और जो हॉर्नबिल फेस्टिवल है ना एक मनाया जाता है नागालैंड में, वो इसी बर्ड के नाम पे मनाया जाता है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। सेवेंथ क्वेश्चन जो है रिगार्डिंग है पापुम रिजर्व फॉरेस्ट के बारे में। आइए स्टेटमेंट को ध्यान से पढ़ लेते हैं, ये हाल में ही न्यूज़ में था। पहला स्टेटमेंट ये कहता है कि ये ज्योग्राफिकली लोकेटेड है कहाँ पे, साउथ वेस्ट में ईस्ट कमेंग डिस्ट्रिक्ट जो कि असम में पड़ता है। दूसरा स्टेटमेंट कहता है ये एक पार्ट है इंडो बर्मा बायोडाइवर्सिटी का जो कि इंडिया में है। तीसरा स्टेटमेंट कहता है कि ये कवर करता है सब ट्रॉपिकल ड्राई एवरग्रीन को और सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट को। तो बताइए कौन-कौन से स्टेटमेंट करेक्ट हैं। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि दूसरा और तीसरा स्टेटमेंट तो बिल्कुल करेक्ट है, लेकिन पहला स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। इस हिसाब से जो ऑप्शन बी होता है वो करेक्ट हो जाता है। आइए जान लेते हैं इस रिजर्व फॉरेस्ट के बारे में। देखिए जो पापुम फॉरेस्ट रिजर्व है ना वो अरुणाचल प्रदेश में लोकेटेड है, ना कि असम में, इसलिए पहला स्टेटमेंट इनकरेक्ट था। दूसरा स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट था क्योंकि इंडो बर्मा बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है इंडिया का, जो कि वो पार्ट है। और तीसरा स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट था क्योंकि ये कवर करता है सब ट्रॉपिकल ड्राई एवरग्रीन और सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट को। देखिए इंडिया में जो है ना चार बा-, चार बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट पाए जाते हैं, Himalaya, Indo Burma, Sundaland and Western Ghats और श्रीलंका। तो ये जो ये है ना पापुम फॉरेस्ट रिजर्व, वो कवर करता है ईस्टर्न हिमालयाज़ की एंडेमिक बर्ड एरिया को भी। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। एट्थ क्वेश्चन है जो वो मेथड ऑफ टेस्टिंग के रिगार्डिंग है कोविड नाइन्टीन के। तो बताइए कौन-कौन से मेथड यूज़ किए जाते हैं कोविड नाइन्टीन को टेस्ट करने के लिए। R T P C R test, rapid antigen detection, detection test, R T N C P P C R test, Feluda test, ELISA antibody test. तो बताइए कौन-कौन से टेस्टिंग मेथड्स है कोविड नाइन्टीन के लिए। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ सारे के सारे करेक्ट हैं, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाता है। आइए जान लेते हैं इसके बारे में भी।
देखिए ये हाल में ही न्यूज़ में था, क्यों? क्योंकि सी एस आई आर जो है ना वो मेगा लैब्स के डेवलपमेंट पे वर्क कर रही है। इससे फ़ायदा क्या होगा, टेस्टिंग की जो स्पीड है ना वो स्पीड अप हो जाएगी, बहुत बढ़ जाएगी, और साथ में जो एक्यूरेसी है ना वो भी बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो जाएगी। अभी क्या हो रहा है, हाल में नेगेटिव को भी पॉजिटिव घोषित कर दिया जा रहा है टेस्ट के अंतर्गत। तो ऐसा क्या हो रहा है ना कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा इनएक्यूरेसी है। तो जो C S I, C S I R है वो इसी चीज़ के ऊपर वर्क कर रही है, वो मेगा लैब्स को डेवलप कर रही है जिससे एक्यूरेसी को बहुत ज़्यादा इंप्रूव किया जा सके। तो ये कुछ टेस्टिंग मेथड है जिनको अभी हम लोगों ने जाना है, जिसे एक बार आप और देख सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। जो नाइन्थ क्वेश्चन है वो कोलैब कैड के बारे में है। आइए स्टेटमेंट्स को ध्यान से पढ़ लेते हैं। पहला स्टेटमेंट कहता है कि इसको लॉन्च किया गया था इन कोलैबोरेशन विद एनआईसी। दूसरा स्टेटमेंट कहता है कि इसका जो एम है वो थ्री डी डिज़ाइन को मॉडिफाई करना और क्रिएट करना, इसके बारे में एजुकेट करने के लिए है। तो बताइए कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। मैं आपको बता देना चाहता हूँ दोनों के दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है, तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाता है। आइए जान लेते हैं क्यों। देखिए जो कोलैब कैड है ना अटल टिंकरिंग लैब का, इसको जॉइंटली लॉन्च किया गया है। किसके किसके द्वारा? अटल इनोवेशन मिशन, नीति आयोग और एनआईसी के द्वारा। इसलिए पहला स्टेटमेंट में जो लिखा था ना कि वो लिखा था कि it was launch in collaboration with, इसीलिए वो स्टेटमेंट बिल्कुल सही था। और जो इसमें होगा क्या, ये हमें जानना ज़रूरी है। लॉन्च तो किया गया था इन तीनों के द्वारा, ये प्रोवाइड क्या करेगा, स्टूडेंट को एक्सपीरियंस प्रोवाइड करेगा जिससे वो क्रिएट कर पाएंगे और मॉडिफाई कर पाएंगे थ्री डी डिज़ाइंस को। और इसके बारे में फर्दर इन्फॉर्मेशन जान लेते हैं। देखिए प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करेगा स्टूडेंट्स को जो कि अटल टिंकरिंग लैब में है, और ये पूरे कंट्री में होगा, ना कि किसी पर्टिकुलर जगह पे, जो कि स्टूडेंट्स को ना अपनी क्रिएटिविटी और इमेजिनेशन के अकॉर्डिंग थ्री डी डिज़ाइंस को क्रिएट करने का और मॉडिफाई करने का मौका देगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। जो टेंथ क्वेश्चन है वो अंडमान निकोबार ट्राइब्स के रिगार्डिंग है। तो बताइए अंडमान निकोबार ट्राइब्स, अंडमान निकोबार आइलैंड में कौन-कौन सी ट्राइब पाई जाती है? जरावा, सेंटलीज और शोम्पेन। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि सारी की सारी ट्राइब्स पाई जाती हैं, तो इसलिए स्टेटमेंट डी करेक्ट हो जाता है, सॉरी ऑप्शन डी करेक्ट हो जाता है। तो बता, चलिए जान लेते हैं इन ट्राइब्स के बारे में। देखिए जैसा आपको पता ही है कि अंडमान और निकोबार आइलैंड दोनों अलग-अलग हैं। तो जो अंडमान आइलैंड है ना वहाँ पे चार तरह की नेग्रिटो ट्राइब्स पाई जाती हैं, तो जिसमें से है ग्रेट एंडमीज, ओंगे, जरावा और सेंटलीज। वैसे निकोबार आइलैंड है ना वो उसमें दो तरह की मंगोलाइड ट्राइब्स पाई जाती हैं। यहाँ पे निग्रेटो ट्राइब्स पाई जाती हैं, यहाँ पे मंगोलाइड ट्राइब्स। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। जो निकोबार आइलैंड की ट्राइब्स है वो है शोम्पेन और निकोबारीज। देखिए ये जो बिलीव किया जाता है ना, जो नेग्रिटो ट्राइब्स थी वो आई कहाँ से? अफ्रीका से आई है साठ हज़ार साल पहले। ये कैसी ट्राइब है? नोमेडिक ट्राइब है।
हंटर गैदरर हैं ये, हंट करते हैं किसको? वाइल्ड पिग को, मॉनिटर लिजार्ड को और फिश को भी पकड़ते हैं ये यूजिंग बो एंड एरोस। ये कलेक्ट करते हैं हनी, रूट और बेरीज को जंगल से। और जो मंगोलाइड ट्राइब्स हैं जो कि निकोबार आइलैंड में रहती हैं, इनका ये माना जाता है कि ये माले बर्मा कोस्ट से आई थी कुछ हज़ार साल पहले। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। Okay, that's the end of the video. Thank you for watching it. If you found it knowledgeful, please hit the like button and subscribe to our channel. Uh, one thing more, if you want to access our free study material, you can join our Telegram group. The link will be provided in the description box. And thank you for watching it once again. Have a good day.